दोस्तों गहरे लूपचार और सुखी जीवन चैनल पर आपका हर्दिक स्वागत है आज हम आपके लिए एक ऐसा बहतरीन उपाय लेकर आए हैं जिसके इस्तिमाल से वरद्धा वस्था दूर होकर सरीर में नवियोवन पैदा होगा यह एक बेजोड काय कल्प उपाय है उपाय नमबर एक आधा किलो आवले का चूर्ण लेकर इसमें इतना आवले का रस डालें कि चूर्ण पूरी तरह भीग जाए अब इसे खरल में डालकर घोटें जब रस बिल्कुल सूह हो जाए तब दोबारा आवले का रस डालकर चूर्ण को तर कर लें और इसे फिर घोटें इस तरह एक्किस बार करें जब नुस्खा तयार हो जाए उसके बाद छैसे दस ग्राम सुबहे खाली पेट गाय के दूद के साथ लें और उसके दो ग्हंटे बाद तक कुछ न खाये उपाय नमबर दो 15 ग्राम ताजे व्यखू पके हुए आमले का रस लें और इसमें 15 ग्राम सहद मिला कर सुबहे खाली पेट इसका सेवन करें उसके दो ग्हंटे बाद तक कुछ न खाये दोस्तों इन उपायों को तीन महीने तक इस्तमाल करने से आपका सरीर रोग मुक्त हो जाएगा इस से वीरिय विकार नस्ट होते हैं इस से आमास्य को बल मिलता है और सरीर में ने रख्त का निर्मान होता है सिर्दर्द, नेत्र रोग, कब्ज, आदी जैसे रोगों से छुटकारा प्राप्त होकर नव्जीवन प्राप्त होता है दोस्तों बसंत रिदु में इसका सेमन अती उत्तम है परहेज, तेल, मिर्च, खटाई, गरिस्ट और तले पदार्तों से परहेज करें उपाए हमारे और फाइदे आप सब के इसी ख्याल के साथ अब दीजे इजाज़त जल्दी फिर हाजिर होंगे कुछ नए मर्ज और उनके आसान उपाएँ के साथ तब तक आप हस्ते रहें, मुस्काते रहें और अपना ख्याल रखें यदि हमारा ये प्रोग्राम आपको अच्छा लगा हो तो सबस्क्राइब और लाइक करना ना भूलें